दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि कोई भी सरकारी अफसर, सरकारी कर्मचारी, यानी कि कोई भी व्यक्ति जो कि सरकारी पद पर बैठा हो, अगर वह आपका कोई भी काम करने के बदले अगर आपसे रिश्वत मांगता हो, चाहे वह कोई सिपाही हो, दारोगा हो, डीएसपी हो, एसपी हो, कोई भी हो, ब्लॉक का बीडीओ हो, सीओ हो, किसी भी पद पर हो, लेकिन अगर आपसे रिश्वत मांगता है तो यहाँ पर यह अपने आप में अपराध है। अगर आपका कोई भी सरकारी काम है तो यहाँ पर आपका काम फ्री में होना चाहिए। यहाँ पर इसके बदले आपको कोई भी पैसा नहीं देना है, क्योंकि जो सरकारी पद पर बैठा हुआ है उसके बदले उसे सरकार पैसा दे रही है। लेकिन यह बात तो सभी को पता है। इसके बावजूद भी अगर आप एक छोटा सा काम भी कराने जाते हैं तो आपको यहाँ पर पैसा देना पड़ता है, नहीं तो आपका काम को लटका दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर सरकार ने विजिलेंस डिपार्टमेंट का गठन इसीलिए किया है कि अगर कोई भी रिश्वत मांगे तो आप कंप्लेन करें, लेकिन यहाँ पर कोई कंप्लेन नहीं करता है, सभी को यहाँ जल्दीबाजी होती है और आप यहाँ पर पैसा देकर अपना काम कराने में अपनी भलाई समझते हैं, आप इसी में अपनी चालाकी समझते हैं। लेकिन अगर कंप्लेन विजिलेंस डिपार्टमेंट के पास जाएगा तो फिर निश्चित ही कार्रवाई होगी। अगर कार्रवाई नहीं होती तो अक्सर आपको न्यूज़पेपर में पढ़ने को नहीं मिलता कि यहाँ पर दारोगा को निगरानी की टीम ने रंगे हाथ रिश्वत लेते अरेस्ट किया, सीओ को अरेस्ट किया, इंजीनियर को अरेस्ट किया। तो यहाँ पर अगर वे काम नहीं करते तो फिर ऐसा पेपर में पढ़ने को मिलता ही नहीं। तो यहाँ पर निश्चित अगर आप विजिलेंस डिपार्टमेंट से कंप्लेन करेंगे तो एक कार्रवाई करेंगे। अब सवाल उठता है कि आप कंप्लेन कैसे करेंगे। दोस्तों, आप जिस भी स्टेट से हैं, आप अपने स्टेट के विजिलेंस डिपार्टमेंट से कंप्लेन करें। अब आप कैसे कंप्लेन करेंगे तो आप गूगल करें। आप गूगल करके अपने विजिलेंस डिपार्टमेंट का कॉन्टैक्ट नंबर, एड्रेस सारा चीज़ निकाल सकते हैं। पहले आपको कॉल करके बताना है और आपको कॉल तो करना ही करना है, और जो भी उनके ऑफिस का एड्रेस है वहाँ पर आपको रिटर्न लिख कर अपने शिकायत को स्पीड पोस्ट भी करना है, तभी जाकर वे कार्रवाई करेंगे। आप यहाँ पर एक काम और कर सकते हैं, आप ट्विटर पर जाएं और आप देखें कि आपके स्टेट का जो भी विजिलेंस डिपार्टमेंट है उसका ट्विटर हैंडल है, आप वहाँ पर भी कंप्लेन कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप बिहार से हैं तो आप ट्विटर पर जाकर बिहार विजिलेंस डिपार्टमेंट सर्च करेंगे तो फिर बिहार विजिलेंस डिपार्टमेंट का जो भी ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है आपको दिख जाएगा। आपको वहाँ से उनका ऑफिस का एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर सारा चीज़ मिल जाएगा। जैसे कि अगर आप बिहार से हैं तो फिर आपको 1064 जो कि टोल फ्री नंबर है आपको डायल करना है और आप कॉल करके कंप्लेन कर सकते हैं। और जो भी आपकी समस्या है, कोई भी सलाह उनसे लेना है, कोई चीज़ पूछना है, उनको बताना है, तो आप सारा चीज़ कॉल करके बताएं। फिर उसके बाद भी आपको सारा प्लान बताएंगे कि करना क्या है। और फिर उनके पास हिडन कैमरा होता है, वह कैमरा वो आपको दे देते हैं। आप जैसे ही जाकर रिश्वत लेते हैं सारा हिडन कैमरा में आ जाता है और जो नोट होता है वो नोट का सारा सीरियल नंबर मेंशन करते हैं, उसमें केमिकल मिलाते हैं और जैसा ही आप पैसा देते हैं, उनका नेटवर्क इतना स्ट्रांग होता है कि उसी टाइम ऑन द स्पॉट जो भी सरकारी बाबू होते हैं उन्हें अरेस्ट कर लेते हैं और वे उन्हें अपने साथ ले जाते हैं, उन्हें जेल भेज देते हैं। ये नहीं कि पुलिस वाला कोई रिश्वत ले रहा है तो विजिलेंस डिपार्टमेंट उन्हें अरेस्ट नहीं कर सकता है। अगर यहाँ पर एसपी साहब भी रिश्वत लेंगे तो उन्हें भी विजिलेंस डिपार्टमेंट अरेस्ट कर सकते हैं, उनको यहाँ अथॉरिटी मिला हुआ है। तो दोस्तों, कोई भी सरकारी पद पर बैठा अगर आपसे रिश्वत मांगे तो आप गूगल करके अपने स्टेट के विजिलेंस डिपार्टमेंट का कॉन्टैक्ट नंबर, एड्रेस निकालें आपको और आप कॉल करके उन्हें बताएं और आपको रिटर्न में भी उनके एड्रेस पर कंप्लेन करना होगा, तभी वे कार्रवाई करेंगे। अगर आप बिहार राज्य से हैं तो मैंने पहले बता दिया कि आप 1064 डायल करें और ऐसे ही सभी स्टेट का यहाँ पर विजिलेंस डिपार्टमेंट का नंबर होता है, आप गूगल करके निकाल सकते हैं। और अगर नहीं समझ आ रहा हो तो फिर आप ट्विटर पर जाएं और आप ट्विटर पर जाकर सर्च करें, वहाँ पर आपके स्टेट का जो भी ऑफिशियल विजिलेंस डिपार्टमेंट का ट्विटर हैंडल है आपको मिल जाएगा, कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, एड्रेस मिल जाएगा, आप आसानी से उनसे अप्रोच कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर मन में कोई भी सवाल है तो फिर आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, मन में कोई भी सवाल है तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर यूजर नेम है Pritesh one five eight four, आप हमें फॉलो करें, मैसेज करें और अगर फ़ोन से बात करना है तो इंस्टाग्राम पर ही मैसेज करके अपॉइंटमेंट ले लें। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी जरूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।